Yes, very joyful morning to all of you. बहुत से स्टूडेंट्स का ये रिक्वेस्ट रहा, पेरेंट्स की ओर से और फ्रेंड्स की ओर से भी ये सजेशन रहा कि ज़्यादा से ज़्यादा हम बेसिक इंग्लिश सेंटेंसेस को लें। तो आज हम 55 ऐसे बेसिक इंग्लिश सेंटेंसेस को लेंगे जो एवरीडे यूज़ के लिए ज़रूरी हैं। 55 को हम यहाँ अभी स्टडी करेंगे और आप अपना फिर इनसे मिलते जुलते बहुत से और सेंटेंसेस का अभ्यास करेंगे। जैसे फर्स्ट है, वह काम शुरू मत करो। मत करने को हम डोंट कहते हैं, आपने सीखा था। तो don't start doing that. Start के बाद हमेशा हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाएंगे। जैसे खाना शुरू करो, स्टार्ट ईटिंग। खेलना शुरू करो, स्टार्ट प्लेइंग। वह बिजनेस शुरू मत करो, तो don't start doing that business. उन्होंने अनाथ बच्चे को गोद ले लिया। गोद लेने को हम अडॉप्ट कहते हैं। ले लिया तो पास्ट टेंस हुआ, इसको हम अडॉप्टेड कहेंगे। They adopted the orphan. Orphan होता है अनाथ। उन्होंने एक गर्ल चाइल्ड को गोद ले लिया तो they adopted a girl child. Adopt का मतलब अपनाना भी होता है। जैसे हमें अच्छे गुणों को अपना लेना चाहिए। चाहिए के लिए हम शुड का प्रयोग करते हैं। We should adopt good manners. वे तुमसे डरते थे। डरना, भयभीत होना, इसको हम अफ्रेड ऑफ कहते हैं। तो they were afraid of you. यदि यहाँ पर होता कि वे तुमसे डरते हैं तो they are कहेंगे हम, they are afraid of you. जैसे मैं डॉग से डरता हूँ या डर लगता है तो I am afraid of dogs. उसे मॉन्की से डर लगता है, she is afraid of monkey. उसे अपने पापा से डर लगता है, he is afraid of his father. मैं इसलिए वापस आया था, this is why I came back. इसको आप that is why भी कह सकते हैं। तो जैसे कि यही कारण है कि मैं उससे बात नहीं करना चाहता, this is why I don't want to talk to him. यही कारण है कि मैं वहाँ जाना नहीं चाहता, this is why I don't want to go there. पानी बहुत ज़रूरी है, तो वाटर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ऐसे ही आप कह सकते हैं हवा बहुत ज़रूरी है, तो एयर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आपकी प्रेजेंस बहुत ज़रूरी है, your presence is very important. Uncle का होना वहाँ बहुत ज़रूरी है, तो uncle's presence is very important. तो इस तरह से इनसे मिलते जुलते आप बहुत से सेंटेंसेस खुद बनाएंगे और उसको ट्रांसलेट करेंगे इंग्लिश में। हम सब एक साथ खड़े हो गए, we all stood up at once. वो सब एक साथ खड़े हो गए, तो they all stood up at once. तुम कभी भी मदद क्यों नहीं करते, why don't you ever help. तुम कभी भी वहाँ क्यों नहीं जाते, why don't you ever go there. वह कभी भी हेल्प क्यों नहीं करता, तो why doesn't he ever help. तुम्हें यहाँ इंतज़ार नहीं करना चाहिए, चाहिए के लिए शुड लगाते हैं, नहीं के लिए should not. You should not wait here. उसे यहाँ इंतज़ार नहीं करना चाहिए, तो she should not wait here.
चीज़ दूध से बनता है तो cheese is made from milk. आप ऐसे ही अलग बना सकते हैं कि curd is made from milk. वह संगीत का बहुत शौकीन है। किसी भी चीज़ का शौक़ होना, उसे हम इंग्लिश में फॉन्ड ऑफ कहते हैं, आपने सीखा था। तो he is very fond of music. ऐसे उसे क्रिकेट खेलने का बहुत शौक़ है, तो he is very fond of playing cricket. मुझे चेस खेलने का बहुत शौक़ है, I am very fond of playing chess. तो ऐसे ही आप अलग अलग सेंटेंसेस लें, उसको आप ट्रांसलेट करें, फिर आप स्पीकिंग में उसको प्रैक्टिस में लेके आए। यह रंग पसंद है क्या, या क्या तुम्हें यह रंग पसंद है, तो do you like this colour. ऐसे ही आप अलग से बनाएंगे, क्या तुम्हें ये शर्ट पसंद है, do you like this shirt. क्या तुम्हें वह घर पसंद है, do you like that house. मुझसे पैसे मत मांगो, मांगने को आस्क फॉर कहते हैं, तो don't ask me for money. उससे शर्ट मत मांगो, don't ask him for shirt. उससे बाइक मत मांगो, don't ask him for bike. ऐसे ही गुस्सा मत करो, नाराज़ मत हो, इस सेंस में हम बोलते हैं डोंट लॉस योर टेम्पर. ऐसे ही वह गुस्से में आ गया तो ही लॉस्ट हिज टेम्पर. उनका मजाक मत उड़ाओ, don't make fun of them. Amit का मजाक मत उड़ाओ, don't make fun of Amit. Make fun of होता है मजाक उड़ाना। ऐसी बात मत बोलो, don't say such a thing. वह बस आता ही होगा, he will soon come back. आप अलग से कोई और बनाएंगे, जैसे uncle will soon come back, I will soon come back, या इसे हम ऐसा भी बोल सकते हैं I will come back soon, she will come back soon. मैंने उससे यह करने को कहा था, I asked him to do that. मैंने उसे वहाँ जाने के लिए कहा था, I asked him to go there. मैंने अमित को कॉलेज जाने के लिए कहा था, आई आस्क्ड हिम या I asked Amit to go to college. मैं तुमसे सहमत नहीं हूँ, I don't agree with you. Agree के बाद यदि कोई व्यक्ति होता है तो हम विद लगाते हैं, कोई बात रहती है तो हम टू लगाते हैं। मैं स्कूल चलकर जाती हूँ या जाता हूँ, पैदल जाने को या चलकर जाने को हम ऑन फुट कहते हैं। I go to school on foot. वह अपने ऑफिस पैदल जाता है तो he goes to his office on foot. She goes to college on foot. मुझे चाय से ज़्यादा कॉफ़ी पसंद है, तो किसी चीज़ से ज़्यादा जब भी हम कहते हैं तो हम प्रेफर लगाते हैं। I prefer to coffee to tea, या इसको सीधा भी कह सकते हैं I prefer coffee to tea.
वह हमेशा काले कपड़े पहनती है। She always wears black. वह हमेशा वाइट कपड़े पहनती है तो she always wears white. मेरे अंकल हमेशा वाइट कपड़े पहनते हैं तो my uncle always wears white. वह पियानो बजाना जानती है। She can play the piano. या इसको ऐसा भी बोल सकते हैं, she knows how to play piano. उसको हारमोनियम बजाना आता है तो ही कैन प्ले हारमोनियम, और आप कह सकते हैं कि he knows how to play harmonium. जहाँ भी रखना है रख दो, put it where you like, या इसे आप ये भी कह सकते हैं keep it where you like. वह हमेशा मन लगाकर काम करती है। She always works hard. वह बहुत मेहनत करता है तो he always works hard. My father always works hard. उससे, उसने मुझसे मदद मांगी। She asked me for help. उसने मुझसे पैसे मांगे तो he asked me for money. उसने मुझसे शर्ट मांगी। He asked me for shirt. हम उसको परेशान कर रहे हैं। We are disturbing him. और उनको के लिए आप देम कह सकते हैं, we are disturbing them. वो मुझे परेशान कर रहे हैं तो they are disturbing me. और हमें किसी को परेशान नहीं करना चाहिए, we should not disturb anyone. हमने थोड़ी देर आराम किया, we rested for a while. यहाँ रेस्ट का सेकंड फॉर्म है रेस्टेड। उसने वन आवर के लिए रेस्ट किया तो he rested for an hour या फॉर वन आवर। यह क्या बकवास है, what is this nonsense. यह सब बकवास था, it was all nonsense. मुझे ये बकवास पसंद नहीं है, I don't like this nonsense. तुम समझे नहीं, you did not understand. पापा समझे नहीं, पापा did not understand. क्या कोई तुम्हारा यकीन कर सकता है, can anyone believe you. मुझे अभी भी नहीं पता, I still don't know yet. जैसे उसे अभी भी नहीं पता तो she still doesn't know yet. पापा को अभी भी नहीं पता, पापा स्टिल डजंट नो येट। मैं अभी हवाई अड्डे में हूँ या हवाई अड्डे पर हूँ तो I am at the airport now. मैं अभी स्टेशन पर हूँ, I am at the station now. He is at the bus stand now. क्या आज कोई नहीं आया है, is anyone absent today. क्या अमित आज नहीं आया है, is Amit absent today. क्या आज टीचर नहीं आया है, is teacher absent today. यह मेरे लिए मुश्किल है, it is difficult for me. यह मेरे लिए मुश्किल था तो it was difficult for me. यह उस बच्चे के लिए मुश्किल है, it is difficult for that child. यह मम्मा के लिए मुश्किल है, it is difficult for my mother. मैं कमरे की सफाई करूं क्या, तो shall I clean the room. मैं ऑफिस की सफाई करूं क्या, तो shall I clean the office. इस तरह से आप अपना प्रैक्टिस करेंगे।
कहीं भी बैठ जाओ, sit wherever you like. Wherever होता है कहीं भी, जहाँ भी आप जाओ डिसिप्लिन में रहो, या कहीं भी आप जाओ डिसिप्लिन में रहो। Wherever you go remain in discipline. मुझे बताओ क्या हुआ, टेल मी व्हाट हैपेंड। उसने मुझे नहीं बताया क्या हुआ, तो she did not tell me what happened. वे एक दूसरे से नफरत करते थे, दे हेटेड ईच अदर। उनकी ट्रेन छूट गई, दे मिस द ट्रेन। उनकी फ्लाइट छूट गई, दे मिस द फ्लाइट। हमने उसके प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया, वी एक्सेप्टेड हिज ऑफर।